नमस्कार मैं हूँ वैश्टरवी कुमारी और आप सब देख रहे हैं ACC नियूसूडे पश्यम बंगाल के 800 लोकसबा सीट में आज उप्चुनाव हैं इस उप्चुनाव में भाजपा ने अपनी शांसद अगनी मित्रा पॉल को खड़ा किया है आपको बता दे कि आज मंगलवार सुबय अगनी मित्रा पॉल की गारी पर पत्राव हुआ जिसके बाद शेत्र में तनाव का महौल बंच जुका है आपको बता दे कि इसी सीट से तरेने मूल ने सत्रुगन सिन्ना को खड़ा किया है चुनाव में शत्रुगन सिन्ना के उतरने के बाद यह मुकाबला काफी हाई प्रोफाल हो चुका है निर्वाचन आयोप के अनुसाराथ सुबह साथ बजे से ही आशन सो लोक सबा सीट और बाली गंज विधान सबा सीट में उप्चुनाव शुरू हो चुके वही पॉल ने त्रिनमुल पर आरोप लगाते हुए कहा है कि उनके पोलिंग एजेंट को बाला बानी के मद्दान केंदर में नहीं जाने दिया और उनके गारी पर भी पत्राफ किया गया है जिसके जबाब में तरिनमुल ने कहा है कि उन्होंने छेत्र में असान्ती फैलाने की कोशिश की त्रिनमुल को कहना है कि कोई एक विधायक बीस गारियों से क्यों घूम रहा था और उनके सुरक्षा करीमियों ने छेतर में असानति फैलाने की कोशिश की है इस पर निर्वाचुन आयोग ने कहा है कि वो इस मुद्धे पर गौर करेंगे और जल्दी शिकायत दर्च करेंगे आपको बता दे कि पहले दो घंटे में आसन सो लोग सबा सीट में 12.77% मद्दान हुए है वहीं बाली गंज में 8% मद्दान हुआ है बाली गंज से त्रिनेमुल ने बाबुल सुप्रियों को खड़ा किया है आपको बता दे कि बाली गंज का प्रतिनेजित करने वाले राज्ज के मंत्री सुबरत मुखर जी का पिछले साल दिहांत हो गया था जिसके बाद आसन सो लोग सबा सीट और बाली गंज विधान सबा सीट में उपचुनाव का आयोजन किया गया है आसन सो लोग सबा सीट में 15 लाक मद्दाता मद्दान करने के पातर हैं वहीं बालिगंज विधान सभा सीट में धाई लाक मद्दाता मद्दान करने के पात्र हैं। आपको बता दे कि केंदर सरकार ने अपनी कुल 133 टुकरियों को इन मद्दान केंदर पर तैनात किया है। और यह मद्दान शाम के सारी 6 बजे तक चलने वाले हैं। ऐसे ही देश प्रदेश की खबरों को देखने के लिए बने रहें हमारी साथ और देखते रहें ACC News Today सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल।